ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये आपके हेयर फॉलिकल में जो पिगमेंट सेल्स होती हैं उनमें पिगमेंट बनाने का काम करेगा, मेलानिन बनाने का काम करेगा, जिससे कि आपके बाल काले होंगे। देखिए, सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन तो एनफ होता नहीं है, इसीलिए आज की वीडियो में ऐसी न्यूट्रिएंट डेंस चीज़ें मैं लेके आई हूँ जिनको खा लिया ना, पूरा पावर पैक्ड है ये सब न्यूट्रिएंट से। दोनों काम कर रहे हैं हम लोग, एक्सटर्नल एप्लीकेशन तो कर ही रहे हैं, इंटरनल केयर का भी ख्याल रखेंगे, डाइट का भी ख्याल रखेंगे,
तो आपके बाल लंबे समय तक काले बने रहेंगे और जितने भी बाल प्रीमेच्योर तरीके से सफ़ेद हो गए हैं सारे रिवर्स हो जाएंगे, काले होंगे। और इन रेमेडीज़ का यूज़ करने से आपके बाल 60 साल तक इंटेंस ब्लैक बने रहेंगे, जल्दी सफ़ेद नहीं होंगे आपके बाल।
नमस्कार, मेरा नाम है गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ every Sunday, Tuesday, Wednesday, Friday को। तो अगर आपको इस तरीके का कंटेंट देखने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। अगर आपको मेरी रेमेडीज अच्छी लगती है ना तो मुझे अप्रिशिएट करने के लिए प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा। आपके एक एक लाइक का इंपॉर्टेंस है तो बिना लाइक किए मत जाइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया है कि इस वीडियो में भी मैं बहुत हेल्दी सी चीज़ शेयर करूंगी खाने के लिए, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अभी दो एक्सटर्नल एप्लीकेशन मैं शेयर करूंगी, उसके बाद मैं आप लोगों के साथ हेल्दी डाइट शेयर करूंगी। तो ये जो एक्सटर्नल एप्लीकेशन है इसमें जो पहली रेमेडी है इसे बनाने के लिए आपको लोहे की कढ़ाई गैस पे रख देनी है। इसमें आपको एक चम्मच के बराबर कलौंजी सीड, एक चम्मच के बराबर ब्लैक सीसमी सीड डालनी है। ये दोनों ही सीड्स हमारे हेयर फॉलिकल्स में पिगमेंट सेल्स को एक्टिवेट करती हैं, हमारे बालों में पिगमेंट को रिस्टोर करती हैं, जिससे कि बाल नेचुरली काले होते हैं। ये दोनों ही सीड्स हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखती हैं क्योंकि इनके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है। अब इसमें जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है आंवला। आप आंवला पाउडर ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे ड्राई आंवला लिया है। इसको धीमी आंच पे रोस्ट करना है। आंवला हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है, हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी होती है, बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि premature hair greying को ख़त्म करता है, रिवर्स करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है कोई भी साइट्रिक पील। इसको मैं ड्राई फॉर्म में ही यूज़ कर रही हूँ। सारी चीज़ों को यहाँ पे ड्राई या फिर पाउडर फॉर्म में यूज़ कर लीजिए, फ्रेश फॉर्म में भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हालांकि जब रोस्ट कर रहे हैं तब आपको ये सारी चीज़ें फ्रेश फॉर्म में यूज़ नहीं करनी है। ऑरेंज का छिलका भी हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है क्योंकि इसके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी, बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है यहाँ पे ये है फेनुग्रीक यानी मेथी सीड का पाउडर। मेथी हमारे बालों के लिए कमाल की होती है। ये क्या करती है कि हमारे बालों को लंबे समय तक काला भी बना के रखती है, उसके साथ साथ इसके अंदर बहुत सारा प्रोटीन, एंटीऑक्सीडेंट, बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जिनके अंदर हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी होती है। तो ये हमारे बालों को काला भी बनाती है, उसके साथ साथ डैमेज बालों को रिपेयर करने में बहुत कमाल की होती है। तो आपको क्या करना है, 3-4 चम्मच के बराबर फेनुग्रीक सीड का पाउडर लेना है या फिर खड़ा फेनुग्रीक सीड भी आप ले सकते हैं क्योंकि इन सारी चीज़ों को हमें पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करना है, मतलब कि इनका पाउडर बनाना ही है। तो अगर आप चाहें तो इनको खड़े फॉर्म में भी यूज़ कर सकते हैं पाउडर की बजाय।
अब देखिए, ये जो चीज़ें हैं जो इसमें ऐड हुई हैं, ये आपके सीधे हेयर फॉलिकल्स पे काम करती हैं, उसके साथ साथ हेयर क्यूटिकल को भी सील करने का काम करती हैं। जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट यहाँ पे मैंने ऐड किया है ये है टर्मरिक यानी हल्दी। मैंने यहाँ अम्बा हल्दी ली है, आप नॉर्मल हल्दी भी ले सकते हैं, मसाले वाली जो रेगुलर हल्दी होती है। हल्दी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छी होती है, healing property, antibacterial, antifungal property पाई जाती है। उसके साथ साथ इसके अंदर बहुत सारा क्यूरक्यूमिनॉइड होता है जो कि हमारे हेयर फॉलिकल्स में पिगमेंट सेल्स को एक्टिवेट करता है। पिगमेंट लॉस जो हुआ है उसको रिवर्स करता है, रीगेन करता है हमारे बालों में, जिससे कि हमारे बाल नेचुरली काले होते हैं। तो इन सारी चीज़ों को रोस्ट कर लेना है। अभी मैंने गैस बंद कर दिया है। गैस बंद करने के बाद इसमें कुछ चीज़ें हमें ऐड करनी है। अब जो इसमें पहली चीज़ मैं गैस बंद करने के बाद ऐड कर रही हूँ, ये एक तरीके का पाउडर है, आप देख सकते हैं, ये है हिबिस्कस का पाउडर। हिबिस्कस का जो पाउडर होता है इसके अंदर बहुत सारा इसेंशियल अमीनो एसिड पाया जाता है जो हमारे बालों को रिग्रो भी करता है। उसके साथ साथ ये हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे बालों में हेयर फॉलिकल्स में ऑक्सीडेटिव डैमेज नहीं होने देता। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है ये है जटामांसी पाउडर। जटामांसी एक बहुत ही पावरफुल आयुर्वेदिक हर्ब होती है जो हमारे बालों को मोटा बनाने में हेल्प करती है। मतलब कि ये आपके हेयर फॉलिकल्स को कभी श्रिंक नहीं होने देती, जिससे कि हमारे बाल मोटे-मोटे आते हैं। उसके साथ साथ ये हमारे जो प्रीमेच्योर तरीके से सफ़ेद हो रहे होते हैं बाल, उनको काला बनाने में हेल्प करती है, बालों को लंबे समय तक काला बना के रखती है। तो अगर आप इन चीज़ों का यूज़ करते हैं तो आपके बाल 60 साल तक काले बने रहेंगे। देखिए, जितने भी प्रीमेच्योर तरीके से मेरे बाल सफ़ेद हुए थे वो वापस से काले हो गए हैं और अभी मैं इन सारी रेमेडीज़ का हमेशा यूज़ करती हूँ तो इससे मेरे बाल इंटेंस ब्लैक होते जा रहे हैं। इन सारी चीज़ों को पहले तो आप पाउडर फॉर्म में बदल लीजिए, मतलब अच्छे से ग्राइंड करके पाउडर बना लीजिए। अब इसमें आपको चाय पत्ती डालनी है, जो काली वाली चाय पत्ती आती है जिसको हम लोग चाय बनाते समय यूज़ करते हैं, वही लेना है। दो चम्मच के बराबर, दो चम्मच के बराबर कॉफ़ी पाउडर लेना है। चाय पत्ती के अंदर बहुत सारा टैनिन पाया जाता है जो हमारे बालों को नेचुरली डार्क बनाने में हेल्प करता है। उसके साथ साथ इसके अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो हमारे बालों को समय से पहले सफ़ेद नहीं होने देता। इसी तरीके से जो कॉफ़ी पाउडर होता है ये भी हमारे बालों को काला बनाने में हेल्प करता है। इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से बॉयल कर लेना है। बॉयल करने के बाद ठंडा कर लीजिए। ठंडा करने के बाद इसे मैं ग्राइंडर में डाल के अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। ग्राइंड करने के बाद बहुत ही अच्छा सा इसका पेस्ट बन जाता है, क्योंकि इसमें जो ऐड हुआ है ना फेनुग्रीक सीड का पाउडर, उसका जेल रिलीज़ हो जाता है, तो बहुत ही अच्छा सा हमारा जेल बन जाएगा। अब ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ये हमारे बालों को बहुत सारे फ़ायदे देती है। देखिए, अगर आपके बाल झड़ने लगते हैं, समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं, तो हम में से सब लोग परेशान हो जाते हैं। लेकिन अगर आप सही रेमेडी विद हेल्दी डाइट, ऐसा नहीं कह रही हूँ मैं कि सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन करने से आपके बाल अच्छे हो जाएंगे। आप एक्सटर्नल एप्लीकेशन कीजिए, लेकिन उसके साथ अगर आप अपनी डाइट का ख्याल नहीं रखते तो फिर आपके बाल सफ़ेद भी हो जाएंगे, उसके साथ साथ बाल एकदम थोड़े से बचेंगे। इसीलिए आगे जो चीज़ मैं खाने के लिए बताने वाली हूँ उसे ज़रूर देखिएगा। बहुत सारे बहुत सारे लोग सिर्फ एक्सटर्नल एप्लीकेशन वाली चीज़ें ही देखते हैं, जो खाने पीने की चीज़ें होती हैं उनको स्किप कर देते हैं। तो अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके बाल सफ़ेद ही रहेंगे और थोड़े से ही रहेंगे, क्योंकि आप खाने पीने पे ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। इसीलिए जो चीज़ मैं खाने के लिए बताऊंगी पूरा देखिएगा इस वीडियो को, और जो चीज़ कंज्यूम करने के लिए बताऊंगी उसे उसी तरीके से बनाइए और डेली खाइए। अब देखिए जो हेयर मास्क है उसे लगाइए, एक घंटे छोड़िए, एक घंटे के बाद नॉर्मल वाटर से हेयर वॉश कर लीजिए। अब मैं आप लोगों के साथ दूसरा हेयर मास्क शेयर करने वाली हूँ। ये आपके डैमेज बालों को रिपेयर भी करता है, आपके बालों को काला बनाने के साथ साथ। इसके लिए आपको फेनुग्रीक सीड लेना है पाँच चम्मच के बराबर। ये क्या करती है कि आपके जो बाल डैमेज हो चुके हैं उनको रिपेयर करती है, बालों को फर्दर डैमेज से प्रोटेक्ट करके भी रखती है, साथ ही साथ हमारे बालों को लंबे समय तक काला भी बनाती है। अब जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट देख रहे हैं आप, ये है ब्लैक सीसमी सीड का पाउडर। ब्लैक सीसमी सीड के अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट और हेयर डार्कनिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारे बालों को नेचुरली काला बनाने में हेल्प करती है। इन सारी चीज़ों को आपको लोहे के बर्तन में ही करना है। लोहे की कढ़ाई ले लीजिए आप, ठीक है। अब देखिए, अगर आपके पास काली वाली तिल नहीं है तो कलौंजी सीड का इस्तेमाल भी किया जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको लेना है आंवला। आंवला को पाउडर फॉर्म में, ड्राई फॉर्म में, फ्रेश फॉर्म में, किसी भी फॉर्म में आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैं इसे फ्रेश फॉर्म में यूज़ कर रही हूँ, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है अगर आपको ये फ्रेश नहीं मिलता है तो। अगर फ्रेश नहीं मिल रहा है तो आप इसका पाउडर यूज़ कर लीजिए, इसको ड्राई फॉर्म में यूज़ कर लीजिए, ठीक है। आंवला हमारे बालों के लिए कमाल का होता है। ये हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखता है premature hair greying को ट्रीट करने के साथ साथ। इसीलिए आंवला को आयुर्वेदा में दिव्य औषधि बोलते हैं, जो आपके बालों की सारी समस्याओं को भी ख़त्म करता है और एक औषधि की तरह काम करता है, क्योंकि इसके अंदर औषधीय गुण हैं, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं। वात पित्त कफ को ये बैलेंस करने में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और वात पित्त कफ में अगर बैलेंस गड़बड़ हो जाता है तब हमारे बाल ना बहुत जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। तो इसीलिए आपको आंवला अपने बालों में ज़रूर यूज़ करना चाहिए अगर बालों को काला बनाए रखना है तो। अब फिर से मैं यहाँ पे साइट्रिक पील का यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पे ऑरेंज का छिलका ले रही हूँ। ऑरेंज का छिलका हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। इस छिलकों को फेंकने की बजाय अपने बालों में आप यूज़ कर लीजिए, आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलेंगे। अब इसको भिगोने के लिए मैंने मट्ठा का यूज़ किया है। अगर आपके पास मट्ठा नहीं है तो इसे नॉर्मल वाटर में भी भिगो सकते हैं आप, मट्ठा ऑप्शनल है। या फिर जब हेयर मास्क बन जाता है तब आपको इसमें थोड़ा सा दो तीन चम्मच के बराबर दही डाल देना है। इन सारी चीज़ों को ओवरनाइट भिगो के छोड़ दीजिए। नेक्स्ट मॉर्निंग इन सारी चीज़ों को ग्राइंडर में डालिए, अच्छे से ग्राइंड करके इनका बहुत ही बारीक सा पेस्ट बना लीजिए। उसके बाद हम क्या करेंगे, पेस्ट बनाने के बाद इसे मसलिन क्लॉथ की हेल्प से अच्छे से स्ट्रेन कर लेंगे। स्ट्रेन करने के बाद हमारा जो हेयर मास्क है वो बन के तैयार हो जाएगा। बहुत ही अच्छा सा इसका जेल बन गया है। देखिए फेनुग्रीक सीड अगर आप हेयर मास्क में डालते हैं तो उससे हेयर मास्क की जो कंसिस्टेंसी होती है कमाल की हो जाती है। ये आप अपने बालों में लगा के पूरे दो घंटे के लिए छोड़िए, फिर उसके बाद सिर्फ नॉर्मल वाटर से आपको हेयर वॉश कर लेना है। ये तो बात हो गई एक्सटर्नल एप्लीकेशन की, जो कि बहुत ज़रूरी है, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है हमारी डाइट। एक्सटर्नल एप्लीकेशन आप खूब कर रहे हैं लेकिन अपनी डाइट पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो आपके बाल देखिए सफ़ेद भी होंगे और बहुत जल्दी सफ़ेद हो जाएंगे। जैसे ही थर्टी क्रॉस करेंगे बहुत सारे बाल सफ़ेद हो जाएंगे एक ही साथ। तो इसीलिए अपनी डाइट का विशेष ध्यान रखिए। अभी देखिए ये जो आप चीज़ देख रहे हैं ये ब्लैक सीसमी सीड यानी काली वाली तिल का पाउडर है। अब इसे कलौंजी सीड आप बिल्कुल मत समझिएगा, ये कलौंजी सीड नहीं है। ब्लैक सीसमी सीड के अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसके अंदर copper, calcium, magnesium, zinc, iron, protein भरपूर मात्रा में पाया जाता है। विटामिन ए का ये बहुत ही अच्छा सोर्स है। तो इसके अंदर बहुत सारे इसेंशियल न्यूट्रिएंट होते हैं जो आपके बालों को लंबे समय तक काला बना के रखने में हेल्प करते हैं। तो आपको करना क्या है कि ब्लैक सीसमी सीड लीजिए, उसको धीमी आंच पे रोस्ट कर लीजिए। रोस्ट करने के बाद उसका पाउडर बना लीजिए। अभी आप जैसे कि देख सकते हैं इसका पाउडर मैंने बना के रखा हुआ है। अब इसमें आपको आलमंड, वॉलनट और जो मखाना होता है उसको रोस्ट करके उसका पाउडर डालना है। इसका पाउडर ऑलरेडी मैंने रोस्ट करके रखा हुआ है। तो ये बेसिकली आप याद रखिएगा, आलमंड यानी कि बादाम, अखरोट और मखाना का पाउडर है, उसको डाल देना है इसमें। उन सारी चीज़ों को रोस्ट करके ग्राइंड करके पाउडर बनाइए और उसका पाउडर इसमें डाल दीजिए। अब इसको स्वीटन करने के लिए मैं खजूर ले रही हूँ। खजूर हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है और जो मखाना मैंने बताया आपको उसके अंदर प्रोटीन, आयरन, कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे बालों को लंबे समय तक काला बना के रखने में, घना बना के रखने में हेल्प करता है। बादाम और वॉलनट के अंदर बहुत सारा प्रोटीन, बायोटिन, आयरन, जिंक, मतलब बहुत सारे मिनरल्स, बहुत सारे विटामिन्स पाए जाते हैं जो हमारे बालों को काला भी बना के रखते हैं। उसके साथ साथ ये हमारे बालों को झड़ने भी नहीं देते। खजूर के अंदर बहुत सारा vitamin B one, B two, B three, B six, B nine पाया जाता है। बहुत सारा protein, biotin, manganese, magnesium, calcium, मतलब बहुत सारे मिनरल्स और बहुत सारे विटामिन्स का ये खजाना होता है जो हमारे बालों में, जो हमारे हेयर फॉलिकल्स हैं उनमें मेलानिन के प्रोडक्शन के लिए चाहिए होता है। जब तक हमारी बॉडी को ये सारे न्यूट्रिएंट नहीं मिलते तब तक ये न्यूट्रिएंट हमारे बालों को भी नहीं मिलेंगे, और जब बालों को ये न्यूट्रिएंट मिलेंगे ही नहीं तो हमारे बाल मेलानिन बनाएंगे कैसे? तो इससे क्या होता है, जब न्यूट्रिएंट सफिशिएंट हमारी बॉडी को नहीं मिलता है तो हमारे बालों में पिगमेंट बनता ही नहीं है और हमारे बाल सफ़ेद हो जाते हैं। इसीलिए आपको एक्सटर्नल एप्लीकेशन के साथ साथ डाइट को हेल्दी रखना बहुत ज़रूरी है। तो आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। इसमें मैंने घी का भी इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि खजूर मैंने डाल दिया तो उससे बहुत ही अच्छा बाइंडिंग आ गया इसमें और हमारा लड्डू बनके तैयार हो गया। अब ये जो लड्डू आप देख सकते हैं, देख रहे हैं, इसे आपको डेली कंज्यूम करना है। एक लड्डू एक महीने तक डेली कंज्यूम करना है। बीच में आपको पंद्रह दिन का गैप देके फिर से इस लड्डू को स्टार्ट करना है। तो देखिए, आप एक्सटर्नल एप्लीकेशन कीजिए लेकिन अपनी डाइट का विशेष ध्यान रखिए। अपने बालों को लंबा, घना, मजबूत और लंबे समय तक काला बनाने के लिए अपनी डाइट का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। कोई भी केमिकल यूज़ मत करिए, हेयर डाई, हेयर कलरिंग, इन सारी चीज़ों से बच के रहिए। अपने बालों में कोई भी हार्श केमिकल का यूज़ मत करिए, सिर्फ नेचुरल चीज़ों का यूज़ करिए। मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे बहुत अच्छे अच्छे हेयर मास्क, हेयर ऑयल्स और बहुत सारे शैम्पूज शेयर किए हैं, उनका यूज़ करिए। और जो एक्सटर्नल एप्लीकेशन मैंने आप लोगों को बताया, हफ्ते में दो दिन उनको फॉलो करिए। और जो लड्डू है इसे डेली एक महीने तक खाइए, गैप दीजिए पंद्रह दिन का, फिर से स्टार्ट कीजिए। देखिए आपके बाल लंबे समय तक काले बने रहेंगे, साठ साल की उम्र तक आपके बाल काले रहेंगे अगर बीस साल की उम्र से ये सारी चीज़ें करना शुरू कर देते हैं आप लगातार तो।
अच्छा, मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर ना एक बहुत ही अच्छा सा नेचुरल रेटिनॉल शेयर किया है। अगर आप यूज़ करते हैं तो आपकी स्किन यूथफुल भी होती है, साथ ही साथ अगर आपकी स्किन पर रिंकल्स हैं, फाइन लाइंस हैं, प्रीमेच्योर, वो भी ख़त्म हो जाएंगे। उसके साथ साथ आपकी स्किन ग्लोइंग और हेल्दी होगी। ये दाग धब्बों को ख़त्म करने का भी काम करता है। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है, यहाँ पे क्लिक करके अभी आप इस वीडियो को देख लीजिए। ये थी मेरी आज की वीडियो। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।